दुनिया भर में कैंसर जैसी घातक बीमारी को रोकने के लिए कई तरह के शोध किए जाते हैं। इस बीच मुंबई स्थित Tata Institute ने कैंसर की दवा विकसित की है जो कथित तौर पर कैंसर के खतरे को कम करती है। दस साल के गहन शोध के बाद Tata Institute के चिकित्सकों और वैज्ञानिकों ने एक ऐसी गोली विकसित की है जो दोबारा कैंसर विकसित होने की संभावना को 50 प्रतिशत तक कम कर सकती है और कीमोथेरेपी और रेडिएशन के साइड इफ़ेक्ट को भी कम कर सकती है। Tata Institute के डॉक्टर और शोधकर्ताओं के अनुसार, कैंसर की जो कोशिकाएँ मर जाती हैं उन्हें क्रोमेटिन कण कहा जाता है। कैंसर ठीक होने के बाद भी ये कण रक्त प्रवाह के माध्यम से शरीर के अन्य भागों में जा सकते हैं और स्वस्थ कोशिकाओं को कैंसरग्रस्त कर सकते हैं। परिणामस्वरूप मरीज को दोबारा कैंसर हो सकता है। इस समस्या से बचने के लिए Tata Institute के शोधकर्ताओं ने चूहों को रेस्वेराट्रॉल और कॉपर की गोलियाँ दी। ये गोली क्रोमेटिन कणों को पूरी तरह से नष्ट कर देती है। वैज्ञानिक सिद्धांत के अनुसार कीमोथेरेपी और विकिरण थेरेपी से मरने वाली कैंसर कोशिकाएँ क्रोमेटिन कण छोड़ती हैं जो कोशिकाओं से मुक्त होते हैं, जो स्वस्थ कोशिकाओं को कैंसर कोशिकाओं में बदल सकते हैं। कुछ सीएफसीएचपी स्वस्थ गुणसूत्रों के साथ जुड़ सकते हैं और नए ट्यूमर का कारण बन सकते हैं। इससे दोबारा कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है। ये दवा कैंसर के ट्यूमर को दोबारा बढ़ने से रोकेगी और उपचार के दौरान होने वाले किसी भी साइड इफ़ेक्ट से बचाएगी। इस टैबलेट को Food Safety and Standard Authority of India से मंजूरी का इंतजार है। मंजूरी मिलने के बाद ये जून जुलाई से बाजार में उपलब्ध होगी। ये टैबलेट कैंसर के इलाज को बेहतर बनाने में काफ़ी हद तक मदद करेगा।